कहते हैं जो इंसान संघर्ष करना नहीं छोड़ता है, वहीं इंसान एक दिन रिकॉर्ड तोड़ता है टोकियो अलंपिक में गोल्ड मेडल जितने वाले नीरत चोपड़ा जिनके कामियाबी के चर्चे बच्चे बुढ़े जवान देश के हर युवाओ के जुबान पर है सायद ही इंडिया में किसी का वाटसप ऐसा होगा जिसके इस्टेटस लिस्ट में नीरत चोपड़ा के कामियाबी के इस्टेटस ना दिखाओ 140 कड़ों लोगों के लिए प्रेणा बने नीरत चोपड़ा जिनका जर्म 24 जिसंबर 1997 में हरियाना के पानिपद जिले में छोटे से गाउं खांडरा में एक मध्यम बर्ये घर में हुआ असान नहीं था इनके लिए कामियाबी का सफर पर वो कहते हैं ना जिनके अंदर जिद होती है कामियाबी की भूख होती है ऐसे लोग जब तक कामियाब ना हो जाए हार नहीं मानते पर इन्हें भी पहली कोशिज में ही कामियाभी नहीं मिली ये भी पहले हारे गिर कर उठे फिर दुगने जोस के साथ दुबारा मेनत किये इतना ज़्यादा प्रैक्टिस किये कि एक के बाद एक अपने ही बनाए रिकॉर्ड को तोड़ते चले गये इनका एक बात जो मुझे बहुत अच्छी लगी कि जबरदस्ती का मैनत आप ज़्यादा दिन तक नहीं कर पाओगे आपके अंदर जुनून होना चाहिए उसे करने का तभी आप लाइफ में हर बड़े उचाई तक पहुँच पाओगे नीरज ने 2010 में अपनी प्रैक्टिस शुरू की तब वो स्रीप 13 साल की थे इस्टेडियम घर से दूर था घर से आने जाने में काफी ज़्यादा टाइम लग जाती थे इसलिए 13 साल के उम्र में ही इनोंने डिसीजन लिया पानिपत में रूम लेकर अपने सीनियर के साथ रह जीत लिया फिर अगले साल 2013 में इन्हें पहली बार इंटरनेशनल चेंपियंशिप में पार्टिसिपेट करने का मौका मिला परन्तु ये वहां अच्छा नहीं कर पाए और इन्होंने 19 पोजिशन हासिल किया अपने इस खराब प्रदर्शन को देखकर और जादा मेनत करना फिर अगले ही साल 2014 में इन्होंने अपना पहला इंटरनेशनल मेडल सिल्वर मेडल के साथ जीत हासिल की परन्तु इस बार भी वे अपने प्रदर्शन से ज़्यादा खूस नहीं थे और फिर इन्होंने अपने प्रेक्टिस को और बढ़ा दिया दिन रात मेहनत करने लग ग और इनके आर्थीक स्थती में भी सुधार हुई खेल के दोरान इन्हे कई बार चोटे भी लगी, एक बार इनके कलाई पर तो एक बार इनके दाहिने कोहिनी पर। इन्हें recover होने में कई महने लग गए, इस दोरान इनकी practice भी छुट गई, struggle तो बहुत किये इन्होंने, और चाहे किसी भी successful इंसान की story देख लो, एक बड़ी कामियाबी की पीछे, लंबे समय की struggle छुपी होती है, आपका जिबन भी बहतर हो सकता है, चाहे एक दिन में, एक महन में या कुछ सालों में, बस अपने महनत को continue रखो, अगर किसी से कुछ सीखना है, तो उनके कामियाबी से नहीं, बलकि कल के उनके किये गए अकेले के महनत और उनके struggle से सिखो, क्योंकि अगर आप उनकी तरह महनत और struggle नहीं करोगे, तो फिर उनकी तरह कामियाबी कैसे कर दो, वो कामियाबी जो कोई सोच भी ना सके, आप हासिल खुद के नाम वो कामियाबी कर दो, अगर वीडियो पसंद आई हो, तो ही इसे लाइक और सेर करना, धन्यवाद